हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 20 जनवरी 2021 और आज के the Hindu newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं Telegram से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या सीधा parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में जो टेस्ट सीरीज चल रही थी, बॉर्डर गावस्कर टेस्ट सीरीज, इसमें भारत ने दो एक से टेस्ट सीरीज जीत ली है। और कई बार सवाल हो भी सकता है, खासकर उन एग्जामिनेशन में जो वनडे एग्जामिनेशन माने जाते हैं, सिविल सर्विसेज के अंदर चाहे ना हो, लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। UPSC में मेंस में क्वेश्चन पूछा था डिसीजन रिव्यू सिस्टम को, तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। भारत ने जो गाबा एक स्टेडियम है वहाँ पर 32 ईयर के बाद पहली विक्ट्री हासिल करी। इससे पहले 1988 में भारत ने वहाँ पर विक्ट्री हासिल करी थी, ठीक है। सब और ये इंटरेस्टिंग है, इससे पहले भारत वहाँ पर ऑस्ट्रेलिया के अंदर सीरीज जरूर जीत चुका है, लेकिन गाबा पर्टिकुलर स्टेडियम के अंदर 32 ईयर के बाद हमें विक्ट्री हासिल हुई है। इसके बाद सेकंड इन्फॉर्मेशन है, एक कैंसर केयर को लेकर एक पायनियर पर्सनैलिटी थी डॉक्टर वी शांता, उनकी डेथ हो गई है और उन्होंने कैंसर ट्रीटमेंट को अफोर्डेबल बनाने के लिए काम किया। कैंसर एक नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ है और कह सकते हैं कि उन डिजीज़ में से काउंट किया जाता है जिसके ट्रीटमेंट को लेकर साइंटिस्ट डॉक्टर अभी भी रिसर्च कर रहे हैं। इनके अलावा अगर आप बात करें, कैंसर की वजह से डेथ जो है अभी भी बहुत ज़्यादा हो रही है और ये न केवल भारत में बल्कि दुनिया भर में इसकी वजह से डेथ हो रही है। तो इसीलिए लगातार डिस्कशन किया जा रहा है कि फैटी फैटी एसिड के बारे में हमने पढ़ा था, जो कि कार्डियोवास्कुलर डिजीज़ या दूसरे जिसको सेल को वो अनकंट्रोल करने में मदद कर सकता है, उनको कंट्रोल करने के बारे में। इनके अलावा वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से भी कई सारे इसमें नोटिफिकेशन, कई सारी गाइडलाइंस रिलीज़ की गई है कैसे हम कैंसर के ट्रीटमेंट को बेटर कर सकते हैं, कैंसर को होने से रोका जा सकता है, और हमारी गवर्नमेंट ने भी उसके लिए काम कर रही है, ठीक है। इसके बाद पूरे देश के अंदर वैक्सीनेशन प्रोग्राम चल रहा है, तो यहाँ पर बताया गया पंजाब, तमिलनाडु जो कि इकोनॉमिकली और हेल्थ हेल्थ के सेक्टर में दोनों अच्छे स्टेट माने जा सकते हैं, वहाँ पर भी पुअर कवरेज देखने को मिला। यहाँ पर एडवर्स इवेंट्स के बारे में बात की जा रही है कि जीरो दशमलव अठारह परसेंट जिनको वैक्सीनेट किया गया उनमें एडवर्स इंपैक्ट देखने को मिला और zero point zero zero two percent health ministry के अकॉर्डिंग उनको हॉस्पिटलाइजेशन किया गया। यानी ये नंबर हालांकि इतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन इसको लेकर हमने देखा भारत बायोटेक की जो कोवैक्सीन है उसने गाइडलाइंस रिलीज़ करी कि किन लोगों को वैक्सीनेशन करवाना चाहिए और किन को नहीं। इसके अलावा रिसेंटली आज भी हम पढ़ेंगे Covishield, Serum Institute of India ने, उन्होंने भी क्लेरिफिकेशन दिया कि किन लोगों पर इसका इम्पैक्ट हो रहा है, तो उन लोगों को मना किया गया, उनको सलाह दी गई कि आप जो है वैक्सीनेट ना करवाएं। इनके बाद अगर आप देखेंगे नंबर, लक्षद्वीप, सिक्किम, ओडिशा, तेलंगाना, अरुणाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश और राजस्थान, ये स्टेट जो है तेज़ी से बढ़ रहे हैं। इनके अलावा जब इसके बारे में हेल्थ सेक्रेटरी साहब से पूछा गया, राजेश भूषण जो इस टाइम है, कि ये लो वैक्सीनेशन क्यों हो रहा है, तो उन्होंने कहा कि वैक्सीन को लेकर जो हेजिटेंसी है, जो डर है, ये पहले भी था जब पोलियो और मीजल्स को लेकर था। इसके बाद अगर आप देखेंगे ये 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 पूरा का पूरा हेजिटेंसी जो ख़त्म की जा सकती है किसके थ्रू, डायलॉग के थ्रू, बातचीत के थ्रू, और इंश्योर किया जा सकता है उनके जितने भी कंसर्न है उनको क्लियर किया जाए। आप लोगों के लिए पहला सवाल है कि मीजल्स जो है, यहाँ पर आपको मीजल्स या खसरा हिंदी में बोल सकते हैं, ये किसकी वजह से होता है वो आपको नीचे मेंशन करना है। वायरस है, बैक्टीरिया है, प्रोटोजोआ है या फंगी है, किसकी वजह से ये वायरस, ये जो मीजल्स है वो होता है, ये डिजीज़ किसकी वजह से होता है वो आप नीचे कमेंट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर हमने पढ़ा था एग्रीकल्चर बिल्स के मामले में सुप्रीम कोर्ट ने एक कमेटी फॉर्म की थी, उसी चीज़ को लेकर वो पैनल जो बनाया गया था तो वो रोड मैप पर काम करेगा फार्मर इश्यूज़ को रिसोल्व करने को लेकर। इनके अलावा वो स्टेट गवर्नमेंट से, फार्मर यूनियन से जो है बातचीत करेगा कि पूरे के पूरे रेजोल्यूशन में कैसे काम किया जा सकता है। इनके अलावा दिल्ली पुलिस और जो अभी फार्मर्स के बीच में जो रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन को लेकर इश्यूज़ है, तो वहाँ पर फार्मर यूनियन ने ये कहा कि दिल्ली पुलिस को कि जो एक्सप्रेस वे है, पेरिफेरल एक्सप्रेस वे या आउटर रिंग रोड, अगर आप दिल्ली में तो आपको पता ही होगा आउटर रिंग रोड, वहाँ पर वो जो है वो ट्रैक्टर मार्च करेंगे। वो जहाँ पर पर्टिकुलर रिपब्लिक डे का सेलिब्रेशन होता है राजपथ पर, वहाँ नहीं जाएंगे। तो इस चीज़ को लेकर डिस्कशन और सुप्रीम कोर्ट में एक पिटिशन भी फाइल की गई थी कि क्या जो फार्मर्स हैं उनको हम रोक सकते हैं किस चीज़ से, परेड करने से। तो सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली पुलिस को ये कहा था कि लॉ एंड ऑर्डर की जो जो मेंटेन करना है इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी है और आपको क्या डिसीजन लेना है ये आप डिसाइड करेंगे, सुप्रीम कोर्ट नहीं। हर चीज़ में सुप्रीम कोर्ट जो है दखल अंदाजी नहीं करेगा। इनके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने एक चीज़ पर क्लैरिफिकेशन किया कि जो एक मेंबर थे वहाँ पर कमेटी के, जो अपने आप से वहाँ से विड्रॉ कर लिया था कमेटी से, और उनको लेकर एलिगेशन लगा कि कहीं ना कहीं पॉलिटिकली वो पहले उनका एक ओपिनियन रहा है, तो सुप्रीम कोर्ट ने क्लैरिफिकेशन दिया कि पहले जिसका कोई ओपिनियन हो इसका मतलब ये नहीं कि वो बायस होगा, ये कह सकते हैं कि माइंडसेट के साथ काम करेगा। ये चीज़ें थी और इसी के बारे में क्लैरिफिकेशन दिया। तो फ्रंट पेज पे तीन चार बेसिक इन्फॉर्मेशन थी। इसके बाद पेज नंबर एट पे tusker entangled in the fishing net rescue from reserve. एक जो हाथी था वो क्या हो गया था, फिशिंग नेट्स के अंदर फंस गया था। लेकिन हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट नहीं कि कोई हाथी फिशिंग नेट में फंस गया था। यहाँ पर एक पर्टिकुलर टाइगर रिजर्व के बारे में डिस्कस किया गया है, उसके बारे में जस्ट हम एक बार रिवाइज कर रहे हैं कि बांदीपुर टाइगर रिजर्व जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है और कई बार UPSC सवाल पूछे हैं कि टाइगर रिजर्व कहाँ होते हैं, मेजर टाइगर रिजर्व कौन कौन सा, मैचिंग भी पूछ सकते हैं। तो जितने भी tiger reserve, national park, wild life sanctuary या बायोस्फीयर रिजर्व जितने भी न्यूज़ में हो उनको कवर करेंगे। वेटलैंड साइट हो या जो भी मेजर साइट्स होती हैं वो न्यूज़ में हो तो उनको कवर करेंगे और अपनी नोटबुक में हाईलाइट करके रखेंगे। तो बांदीपुर टाइगर रिजर्व न्यूज़ में है, कर्नाटका का इंपॉर्टेंट टाइगर रिजर्व है। हो सकता है दूसरे टाइगर रिजर्व पर सवाल पूछा जाए, तो जितने भी मेजर हाईलाइट में रहे उनको कवर करते रहिए। इनके अलावा आप लोगों से सेकंड क्वेश्चन है कि भारत के अंदर इस time total number of tiger reserve यानी बाघ संरक्षित क्षेत्र कितने हैं, वो आप नीचे कमेंट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आप पढ़ेंगे, जैसे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने कहा कि expression of views not bias. किसी पर्टिकुलर टॉपिक पर अगर किसी व्यक्ति ने अपना ओपिनियन दिया तो इसका मतलब ये नहीं कि वो बायस है, या कह सकते हैं एक प्री माइंडसेट के साथ काम करेगा। इसी चीज़ को लेकर क्लेरिफिकेशन दिया है कि there is some confusion in understanding the law. One person may have an opinion before being a part of the committee but his opinion can change. यहाँ पर बोला गया कि कमेटी में आने से पहले हो सकता है उसका ओपिनियन डिफरेंट हो, लेकिन जब वो कमेटी के अंदर आएगा तो उसके ओपिनियन चेंज हो सकते हैं, वो अपने हिसाब से या कमेटी के जो रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से जो है काम करेगा। सेकंड, इसी पेज पे जो इन्फॉर्मेशन है, पेज नंबर नाइन पे बजट सेशन शुरू होने वाला है। बजट सेशन एक इंपॉर्टेंट सेशन है। पार्लियामेंट के अंदर जनरली तीन सेशन होते हैं, जिसमें बजट सेशन, मानसून सेशन और विंटर सेशन। हालांकि इस बार विंटर सेशन नहीं हुआ था, लेकिन पार्लियामेंट के सेशन के बीच में छः महीने का गैप नहीं होना चाहिए, ठीक है। ये रूल्स एंड रेगुलेशन कुछ हैं पार्लियामेंट के। तो बजट सेशन होने वाला है और इसमें बात की गई कि क्वेश्चन आवर होगा। अब क्वेश्चन आवर क्या होता है? क्वेश्चन आवर का मतलब क्या है कि जो पहला आवर होता है, यानी पहले एक पहला जो घंटा जिसको बोल सकते हैं, जब पार्लियामेंट शुरू होती है, जो पहले शुरू होगा पहला एक घंटा, वो क्वेश्चन आवर को डेडिकेटेड होता है। इसमें क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। कैसे question? Star question, unstar question और आ, एक जो होता है ना शॉर्ट नोटिस पर क्वेश्चन, इस तरह के तीन क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। जैसे स्टार क्वेश्चन का मतलब क्या होता है कि अगर एक क्वेश्चन पूछा गया तो उसके साथ सप्लीमेंट्री क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं। और अनस्टार क्वेश्चन जो होते हैं वो रिटर्न रिप्लाई होते हैं, उनके साथ सप्लीमेंट्री क्वेश्चन नहीं होते। और एक होता है क्वेश्चन ऑन शॉर्ट नोटिस, वो भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं पर्टिकुलर इस सेशन के अंदर। और 29 जनवरी से बजट सेशन शुरू होगा। बजट सेशन जो है दो पार्ट के अंदर होता है। पहले में बजट पास, बजट के बारे में जो है वो बजट प्रेजेंट किया जाता है। सेकंड सेशन के अंदर बजट के हर एक पार्ट पर डिस्कशन किया जाता है और फिर जो है ये शुरू किया जाता है। इनके अलावा आपको पता होगा रेलवे बजट और जो आम बजट उनको मिला दिया गया है। इनके अलावा जो प्लान्ड और नॉन प्लान्ड एक्सपेंडिचर था उसको मिक्स कर दिया गया है और एक मंथ जो है बजट जो है एडवांस कर दिया गया। पहले जनवरी लास्ट डे ऑफ फरवरी जो है उसको प्रेजेंट किया जाता था, लेकिन अब बजट जो है फर्स्ट फरवरी को जो है प्रेजेंट किया जाता है पार्लियामेंट के अंदर। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी यहाँ पर बजट सेशन रिलेटेड, और ये सवाल हो सकता है पूछा जाए और हो भी सकता नहीं भी पूछा जाए, लेकिन बेसिक इन्फॉर्मेशन ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन आवर, जीरो आवर ये कुछ ऐसी टर्म है जो UPSC टारगेट करती है, तो इनको ज़रूर आप पढ़ते रहिए।
इसके बाद पेज नंबर टेन पे है India to fly out vaccine to neighbour. Bharat जो है अपने नेबरिंग कंट्री को वैक्सीन जो सप्लाई करेगा। इसके अंदर बताया गया जैसे अफगानिस्तान की टोटल पॉपुलेशन 3.8 करोड़ है, तो इसको लेकर डिस्कशन किया जा रहा है और भारत जो है इसमें नोटिफाई करेगा। इसके बाद पाकिस्तान, पाकिस्तान की जो पॉपुलेशन है 21.6 करोड़ है, लेकिन पाकिस्तान की तरफ से कोई रिक्वेस्ट नहीं की गई और भारत में भी इसको लेकर कोई डिस्कशन नहीं कि पाकिस्तान को वैक्सीन भेजनी है या नहीं भेजनी है। थर्ड आती है मालदीव्स, 5.3 लाख की पॉपुलेशन है और वहाँ पर एक लाख जो है वैक्सीन की डोजेज भेजी जाएगी, तो नंबर अच्छा खासा कह सकता है एज़ कंपेयर टू पॉपुलेशन। यहाँ पर 5.3 लाख ही पॉपुलेशन, इसको एक बार क्रॉस चेक करना, मुझे इस पर थोड़ा डाउट हो रहा है कि मालदीव्स में क्या सच में इतनी कम पॉपुलेशन है, 5.3 लाख। इसको रीचेक करके देखना एक बार मालदीव्स की पॉपुलेशन कितनी है, क्या 5.3 ही लाख है। इसके अलावा श्रीलंका के अंदर 2.2 करोड़ इन्होंने मेंशन किया है और शिपमेंट जो है वो नेक्स्ट फोर्टनाइट जो भेजी जाएगी। बांग्लादेश की पॉपुलेशन 16.3 करोड़ है और फर्स्ट शिपमेंट जो है 20 लाख डोजेज की है। इसके अलावा भूटान 7.6 लाख करोड़ है और शिपमेंट जो है 10 लाख डोजेज की वहां पर अवेटिंग है और क्लियरेंस उसको दे दी जाएगी। और नेपाल के अंदर 2.9 करोड़ की पॉपुलेशन है और 10 लाख डोजेज जो है within expected days few days इसमें भेज दी जाएगी। हो सकता है मालदीव की पॉपुलेशन 5.3 लाख ही हो, तो एक बार जस्ट क्रॉस चेक कर लेना, ठीक है। और इसके बाद हमने डिस्कस किया था कि कोविशील्ड ने भी अपना एक गाइडलाइंस रिलीज़ करी है, एक फैक्ट शीट शेयर करी है कि उनकी वैक्सीन के अंदर उन्होंने क्या-क्या चीज़ें जो है इंक्लूड करी है। तो जिन लोगों को एलर्जिक रिएक्शन हो रहा है, जैसे अभी हमने देखा है कि एडवर्स इंपैक्ट जो देखने को मिल रहा है, या जिनको रिएक्शंस हो रहा है और जिनको हॉस्पिटलाइजेशन करवाने की ज़रूरत पड़ रही है वैक्सीनेशन के बाद, तो कोविशील्ड ने अपने इंग्रेडिएंट्स को जो है वो शेयर किया है। इसमें बताया गया कि यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर आप देखना ये वाला एल हिस्टिडाइन, एल हिस्टिडाइन करके hydrochloride, monohydrate, magnesium chloride, hexahydrate, polysorbate 80, ethanol, sucrose, sodium chloride, D sodium edetate dihydrate और वाटर जो है वो इंजेक्शन के अंदर वो यूज़ कर रहे हैं। उन्होंने ये भी बोला कि उन लोगों को एडवाइज, उन लोगों को एडवाइज की गई कि जो जिनको एलर्जिक रिएक्शन है, जो पहले से किसी न किसी मेडिकल या उनको कोई प्रॉब्लम है, वो वैक्सीनेट ना करवाएं। इसके बारे में उन्होंने क्लियरली जो है वो एक नोटिफिकेशन दिया, क्लियरली उन्होंने बताया कि इस तरह की चीज़ें नहीं करनी चाहिए जिन लोगों को पहले से कोई इश्यूज है। इसके बाद अगर आप देखेंगे यहाँ पर बात की जा रही है एस फोर हंड्रेड मिसाइल सिस्टम को लेकर, और इसके लिए मिलिट्री स्पेशलिस्ट जो है वो एस फोर हंड्रेड ट्रेनिंग लेंगे, मॉस्को के अंदर जाएंगे। भारत और रूस के बीच में एक इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट है एस फोर हंड्रेड। यहाँ पर आप देखेंगे ये मिसाइल सिस्टम है, माना जाता है कि दुनिया का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट ये है और यूएसए के पास भी एग्जैक्ट, एग्जैक्ट इसका काउंटर नहीं हो सकता, इस तरह की चीज़ें मानी जाती है। सबसे स्ट्रॉन्ग में से एक S four hundred missile system, Triumph missile system बोल सकते हैं। और भारत और रूस के बीच में पाँच दशमलव फोर तीन, five point four three billion dollar का एग्रीमेंट हुआ था और एक इंपॉर्टेंट एग्रीमेंट ये कह सकते हैं भारत और रूस के रिलेशन में। और इसी को लेकर मिलिट्री, मिलिट्री TECHNICAL कोऑपरेशन और सारा एक तरीके से अंडरस्टैंडिंग बढ़ाने के लिए भारत की जो टीम है, भारत की जो फोर्स के लोग हैं वहाँ पर सीखेंगे और इसको जो है इसके यू एप्लीकेशंस को लेकर या इसमें जो TECHNICAL डिटेल्स है उसके बारे में समझेंगे। भारत और रूस के बीच में एक इम्पॉर्टेंट पार्टनरशिप रही पहले से और भारत और रूस लगातार एक दूसरे के सहयोगी बने रहे हैं। लेकिन रिसेंटली अगर आप देखेंगे कुछ सालों के अंदर भारत और अमेरिका के रिलेशन जो है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हुए। इनके अलावा 2018 में ये डील की गई थी। इसके बाद ये भी माना जा रहा है कि भारत के ऊपर सैंक्शन लगा सकता है अमेरिका। क्यों? अमेरिका ने एक एक्ट पास किया था, काटसा एक्ट, जिसको बोलते हैं countering America's adversary through sanction act, ठीक है। इसके अंडर पॉसिबल है कि भारत जो सैंक्शन, भारत के ऊपर कुछ सैंक्शन लगाए जाए, जैसे ईरान के ऊपर लगा था। लेकिन भारत ने क्लियर कहा था कि ये उनके बायलैटरल रिलेशन का पार्ट है, इसमें किसी भी थर्ड कंट्री के या भारत एक जो है वो सोवरेन कंट्री, भारत अपने हिसाब से अपने रिलेशन को जो है डिसाइड करेगा। इनके अलावा ये भी माना जा रहा है कि आने वाले टाइम में ए के टू जीरो थ्री राइफल और two hundred K A two two six T करके यूटिलिटी हेलीकॉप्टर्स, ये भी भारत और उसमें रशिया के बीच में एग्रीमेंट हो सकता है। और इसके अलावा भारत और रूस दोनों इंडियन ओशन के अंदर म्यूचुअल लॉजिस्टिक्स पोर्ट एग्रीमेंट पर काम करेंगे, मैरीटाइम कोऑपरेशन को स्ट्रॉन्ग करेंगे और दोनों जो है अपने रिलेशन को स्ट्रॉन्ग करते रहेंगे। और भारत और रूस के बीच में अब आने वाले टाइम में और भी एग्रीमेंट हो सकते हैं DEFENCE को लेकर, DEFENCE पैकेट, पैकेज को लेकर या DEFENCE जो है कोऑर्डिनेशन को लेकर, कोऑपरेशन को लेकर। इसके बाद यहाँ पर बात की जा रही नेताजी सुभाष चंद्र बोस की बर्थ एनिवर्सरी को एज ए पराक्रम दिवस जो है मनाया जाएगा। हालाँकि तृणमूल, सॉरी, तृणमूल कांग्रेस पार्टी और ऑल इंडिया फॉरवर्ड ब्लॉक ये डिमांड कर रहे थे कि इसको देश प्रेम दिवस के रूप में मनाया जाए। 23 जनवरी को नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जो है वो बर्थ एनिवर्सरी, उसी चीज़ को लेकर मिनिस्ट्री ऑफ कल्चरल या कल्चरल मिनिस्ट्री ने क्लैरिफिकेशन दिया है, यूनियन कल्चरल मिनिस्ट्री ने, कि पराक्रम दिवस के रूप में मनाया जाएगा। आप लोगों के लिए कई सारे सवाल है। पहला सवाल ये है कि जो नेताजी सुभाष चंद्र बोस है उनको नेताजी ये जो वर्ड यूज़ किया गया है ये किस पर्सनैलिटी ने उनको कहा था, और सुभाष चंद्र बोस किन किन मेजर ऑर्गेनाइजेशन से जुड़े थे, वो ऑर्गेनाइजेशन का आपको नाम मेंशन करना है। जैसे हमने पढ़ा था केशव चंद्र सेन के बारे में पूछ लिया था, तो हो सकता है आने वाले टाइम में नेताजी सुभाष चंद्र बोस के बारे में भी पूछा जा सकता है। यहाँ पर जैसे ऑल इंडिया तृणमूल कांग्रेस के बारे में डिस्कस किया गया, आप लोगों से सेकंड क्वेश्चन ये है कि आप लोगों को मेंशन करना है कि भारत के अंदर टोटल नेशनल पॉलिटिकल पार्टीज कितनी इस टाइम पे है, यानी 2021 में 20 जनवरी 2021 तक भारत के अंदर टोटल नेशनल पॉलिटिकल पार्टी, ध्यान रखिएगा वर्ड सुन लीजिए, टोटल नेशनल पॉलिटिकल पार्टीज कितनी है वो आप नीचे कमेंट करेंगे।
इसके बाद वर्ल्ड सेक्शन के अंदर हम देख रहे हैं अमेरिका लगातार न्यूज़ में रहता है और इसी तरीके से ये नेवलेनी वाला आर्टिकल भी हमने पढ़ा था रूस के कॉन्टेक्स्ट में। इनके अलावा यहाँ पर an inauguration modified by security and health threat को लेकर ये आर्टिकल है। यहाँ पर बताया गया कि वाशिंगटन डीसी या यूएसए के अंदर जो जो बाइडन प्रेसिडेंट बनेंगे आज से, तो वहाँ को उसको लेकर क्या प्रिपरेशन है। 20 जनवरी 2021 को जो बाइडन जो है यूएस के प्रेसिडेंट होने वाले हैं और क्या प्रोसीजर होगा, क्योंकि रिसेंटली हमने पढ़ा था कि जो डोनाल्ड ट्रंप के सपोर्टर है उन्होंने वॉयलेंस क्रिएट करने की कोशिश की थी और कहीं ना कहीं डिस्प्यूट हुआ था पूरे के पूरे एरिया के अंदर। उसी चीज़ को लेकर डिस्कशन है कि यहाँ पर सिक्योरिटी को लेकर कैसे काम किया जा रहा है और क्या चीज़ें, क्या स्टेप जो है गवर्नमेंट उठा सकती है इस चीज़ को लेकर, ठीक है। तो उसी उसी प्रिपरेशन के बारे में यहाँ पर बताया गया, डिटेल में बताया गया। और इनोग्रल जो एड्रेस होगा, जो जो बाइडन माने जाते हैं एक प्रैक्टिकल अप्रोच फॉलो कर सकते हैं। प्रैक्टिकल अप्रोच का मतलब है कि जल्दबाजी में कोई डिसीजन नहीं लेंगे और उनका एक प्रॉपर प्लानिंग होगी, प्रॉपर एक ऐसी टीम होगी जो सोच समझ कर डिसीजन लेगी और उसके क्या इम्प्लीकेशन हो सकते हैं। आने वाले टाइम में उन्होंने अनाउंस भी किया है कि वो जो है पेरिस अकॉर्ड या पेरिस एग्रीमेंट जो कि इंपॉर्टेंट क्लाइमेट चेंज को लेकर वहाँ पर उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। और कई सारे प्लान है, जैसे एक एट ईयर का सिटीजनशिप पाथ को लेकर एक बिल इंट्रोड्यूस कर सकते हैं। कई चीज़ें हैं जो जो बाइडन कर सकते हैं और आने वाले टाइम में इसका असर जो दुनिया भर में पड़ेगा और सभी देशों को, खासकर उन देशों को जिनके साथ अमेरिका के अच्छे रिलेशन फिलहाल नहीं है, उन पर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा। जैसे ईरान, रूस और चाइना, ये कंट्री वेट कर रही होगी क्या इम्पैक्ट पड़ेगा और कैसे वो जो है अपने प्रेसिडेंशियल ईयर को कंप्लीट करेंगे। इसके बाद बात की जा रही है चाइनीज़ वैक्सीन की। चाइनी चाइनीज़ जो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन है वो साउथ ईस्ट एशिया के अंदर उनको टेक उनको जो है वैक्सीन को एक्सेप्ट करने वाले मिल गए हैं और लगभग ट्वेंटी कंट्रीज़ के साथ उन्होंने डील की, एग्रीमेंट की। इनमें अगर आप बात करेंगे, चाइना मीडिया ने रिपोर्ट किया है कि उनमें कई सारे लोगों को एज ए डोनेट किया है और दूसरा जो है कमर्शियल बेसिस पर भी सेल करेंगे, जिनमें जॉर्डन है, यूएई है, टर्की है, Algeria, Indonesia, Malaysia, Singapore, Thailand, Philippines, Pakistan, Brazil, Ukraine, Serbia, ये मेजर कंट्रीज़ है जिनको जो है चाइना भेजने वाला वैक्सीन, ये कंट्रीज़ की लिस्ट दी गई है। और कई सारी कंपनीज है, पांच कंपनी उन्होंने डेवलप करी है। इनमें से दो तीन कंपनी जो है मेजर, जैसे सिनफॉर्म सिनफॉर्म की जो कंपनी है, सिनोफार्म की, सॉरी सिनोफार्म है, सिनोवैक की है और अलग एक और कंपनी है यहाँ पर। इन तीनों ने जो है डेवलप करी है और ये जो है इसमें डिस्ट्रीब्यूट करेंगे या इनको सेल करेंगे। कई सारी कंट्रीज़ के साथ इनका एग्रीमेंट चल रहा है। इनमें जो सबसे इंपॉर्टेंट इनका ऑल वेदर फ्रेंड है पाकिस्तान, पहली कंट्री बन गई है जिन्होंने साउथ एशिया के अंदर जिन्होंने अप्रूव करी है चाइनीज़ वैक्सीन को।
पाकिस्तान एक इम्पॉर्टेंट कंट्री है चाइना के हिसाब से, और यहाँ पर यहाँ पर आप देखेंगे क्योंकि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर यहीं से जाएगा। मैं सर्च कर रहा था, रिसर्च कर रहा था थोड़ा सा कि पाकिस्तान पर टोटल डेट कितना है, टोटल लोन कितना है। तो पाकिस्तान की जो टोटल जीडीपी है, मान लेते हैं इनकी जीडीपी सौ रुपये है, तो उसमें से छः दशमलव पंद्रह फीसदी के आसपास, छः रुपया पंद्रह पैसे, तो इनको सिर्फ इतना लोन तो इन्होंने इससे ले रखा चाइना से, यानी अपनी जीडीपी का, अपनी कमाई का छः दशमलव पंद्रह फीसदी जो है इनको चाइना को पे करना है। इतना हैवी लोन ले रखा है। और चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर को माना जाता है कि ये पाकिस्तान के लिए डेट ट्रैप या कर्ज में डुबो देने वाला ये एक प्रोग्राम हो सकता है, ठीक है। तो इसी चीज़ के बारे में खैर उनका अपना डिसीजन है, जो करना है वो करें, लेकिन हमारे इंटीग्रेटेड सॉवरेनिटी को अगर टच करने की कोशिश करेंगे तो हमारी फोर्सेज, हमारी गवर्नमेंट उसके अप्रोप्रिएट जो भी कदम उठाया जा सकता है वो उठाएंगे। लास्ट सेक्शन है बिजनेस सेक्शन, जिसमें हम डिस्कस करेंगे 5G नेटवर्क को लेकर, और इसमें बताया जा रहा है कि नेटिव 5G मॉडल पर हम काम करेंगे और इसमें एजुकेशन और एग्रीकल्चर, हेल्थ केयर, इन सेक्टर के अंदर हम काम करेंगे। तो यहाँ पर बात की जा रही है इंडिया का जो टेलीकॉम टेक्नोलॉजी है वो उसकी डिमांड भी है, और उसमें ये माना जा रहा है कि भारत जो है डेवलप करेगा किस चीज़ को, अपना खुद का इंडिजीनियस जो है 5G नेटवर्क, 5G मॉडल को, उसी चीज़ को लेकर हमारे जो यूनियन मिनिस्टर फॉर टेलीकम्युनिकेशन है Ravishankar Prasad, communication and electronic and information technology, इन्होंने कहा कि ये हेल्थ केयर, एजुकेशन और फार्मिंग इन सेक्टर के अंदर काम करेगा। इनके अलावा यहाँ पर इन्होंने कहा कि टू जी और थ्री जी के नेटवर्क में जो अपॉर्चुनिटी थी वो हमने मिस करी, लेकिन फाइव जी नेटवर्क के अंदर हम लोग काम करेंगे। और एक इंडिया डिजिटल समिट ऑर्गेनाइज की गई थी, उनके अंदर उन्होंने बात करी। इनके अलावा यहाँ पर बात की गई सेंटर का जो प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम है, यहाँ पर ध्यान रखिएगा ये वाली स्कीम, इसके अंदर all the top companies have applied, इसके अंदर सारी टॉप कंपनीज उन्होंने अप्लाई किया है। और भारत का टारगेट है कि 10 लाख करोड़ जो है वो इसके अंदर इक्विपमेंट जो है वो डेवलप किए जाए, और आने वाले पाँच साल में सात लाख करोड़ के जो एक्सपोर्ट इसके अंदर हमें करने हैं, मोबाइल फ़ोन हो या दूसरे इक्विपमेंट हो। इनके अलावा भारत जो है सेकंड बिगेस्ट मोबाइल मैन्युफैक्चरर मैन्युफैक्चरर दुनिया के अंदर, और आने वाले टाइम में हम एक लीड प्लेयर की तरह काम करेंगे लैपटॉप में, मशीन टू मशीन इक्विपमेंट को डेवलप करने के मामले में, टेबलेट्स में, इंटरनेट ऑफ थिंग्स में, अलग अलग चीज़ों में जिसमें फाइव जी नेटवर्क को रोल आउट किया जा सकता है। आप लोगों के लिए एक और क्वेश्चन है कि 5G नेटवर्क में या 5G के मेजर एप्लीकेशन क्या हो सकते हैं 5G टेक्नोलॉजी के, वो आप नीचे कमेंट करेंगे। देखो मैं जितने भी क्वेश्चन पूछ रहा हूँ इसके पीछे रीज़न ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों की एंगेजमेंट होनी चाहिए पूरे के पूरे सिनेरियो के अंदर। और हमें 27 जून 2021 को जो हमारा हमारा पहला इम्तिहान हो सकता है या parivartan ias Academy का जब एक साल कंप्लीट हो जाएगा तो टेस्ट भी होगा। तो यहाँ पर 27 जून 2021 को मैक्सिमम बच्चे हमारे हमारे साथी जो है क्रैक करके आए प्री, इसी इसी उम्मीद के साथ हम क्वेश्चन पूछते हैं। और प्लीज़ सारे क्वेश्चन को आंसर करने की कोशिश करिए, गूगल करिए, ढूंढिए, कुछ भी करिए, लेकिन क्वेश्चन को आंसर ज़रूर करिए। इसके बाद जो हमारा लास्ट पार्ट होता है क्वेश्चन का, उसको हम डिस्कस करेंगे।
हमारे 25 क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं, तो 25 के, सॉरी 75 हो चुके हैं। 76 नंबर क्वेश्चन है regarding Atal pension Yojana, which of the following statement is are correct. यानी अटल पेंशन स्कीम के बारे में कौन सा और कौन से स्टेटमेंट सही है। यहाँ पर बताया गया it is a minimum guaranteed pension scheme mainly targeted at unorganised sector workers, only one member of a family can join the scheme. Third statement बोल रहा है same amount of pension is guaranteed for the spouse for life after subscribers death. आप हिंदी में इसको देख लीजिए ताकि कंफ्यूजन न रहे। अटल पेंशन योजना के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या कौन से सही हैं? यह एक न्यूनतम गारंटीड पेंशन योजना है जो मुख्य रूप से असंगठित क्षेत्र के मजदूरों को लक्ष्य बनाती है। सेकंड बोल रहा है परिवार का केवल एक ही व्यक्ति इस योजना में शामिल हो सकता है। थर्ड स्टेटमेंट है अभिदाता की मृत्यु के पश्चात जीवन साथी को आजीवन पेंशन की समान राशि गारंटीड रहती है। ठीक है, तो इसमें जो राइट अगर आप देखेंगे कि केवल एक ही मेंबर शामिल हो सकता है, तो सेकंड जहां जहां होगा वो गलत हो जाएगा, यानी ऑप्शन बी और ऑप्शन डी जो है कट हो जाएगा। इसके इसका मतलब है कि पहला ऑप्शन जो है वो ऑटोमेटिकली सही होगा। ये एक मिनिमम गारंटीड पेंशन स्कीम है और इसमें टारगेट किया जाता है अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर वर्कर को। इसके बाद ये थर्ड वाली स्टेटमेंट हमें चेक कर रही है और यहाँ पर जो बताएगी कि same amount of pension is guaranteed for the spouse for life after subscriber death, यानी जिन्होंने सब्सक्रिप्शन ले रखा है अगर उस व्यक्ति की डेथ हो जाती है तो जो स्पाउज होगा उनको गारंटीड सेम अमाउंट मिली दी जाएगी पेंशन की। तो ये स्टेटमेंट सही है, तो इसमें वन एंड थ्री दोनों इसमें राइट हो जाएगा। तो स्कीम पर कई सारे सवाल UPSC पूछ रही है, तो जो मेजर स्कीम न्यूज़ में रहे तो उनको ज़रूर ध्यान रखना। इसके अलावा क्योंकि करंट गवर्नमेंट जो है पिछले पाँच साल में पहले भी यही गवर्नमेंट थी, तो हो सकता है कि पुरानी स्कीम भी वो पूछे। तो स्कीम वाला जो सेक्टर है, स्कीम वाला जो पार्ट है, उसको जो है एक बार फिर से रिवाइज करेंगे। इसके बाद यहाँ पर बात की जा रही है एक term regional comprehensive economic partnership कभी कभी न्यूज़ में रहती है, और रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप जो है अभी भी न्यूज़ में है, तो किस ग्रुप से रिलेटेड है उसके बारे में सवाल है। हिंदी में इसमें पर्टिकुलर कुछ मेंशन नहीं किया, अगेन वही लिख के दे दिया है रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप। ठीक है, तो इसमें चार बताया गया कि ये किससे रिलेटेड है। पहले इन्होंने दिया जी ट्वेंटी से, आसियान से, एस सी ओ से, सार्क से। तो जी ट्वेंटी से तो रिलेट नहीं है ये, और आसियान से ये रिलेटेड है क्यों? क्योंकि रीजनल कॉम्प्रिहेंसिव इकोनॉमिक पार्टनरशिप है क्या, आसियान प्लस पाँच कंट्री, पहले छः कंट्री थी, अब पाँच कंट्रीज इसमें अंदर हो गई है। तो आसियान प्लस फाइव कंट्रीज़ के बारे में फिर से न्यूज़ में हो सकता है 2021 में पूछ लें। तो यहाँ पर आसियान प्लस फाइव कंट्रीज आएगी, आसियान के अंदर टेन कंट्रीज आती हैं, और पाँच कंट्रीज में कौन कौन सी आएगी, इसमें न्यूजीलैंड है, ऑस्ट्रेलिया है, और वो ऊपर से अगर आप देखेंगे चाइना, साउथ साउथ कोरिया और जापान, ये कंट्रीज इसके अंदर आएंगी। आप मैप में थोड़ा सा इसको रिड्यूस करके देखेंगे तो ऑस्ट्रेलिया, इसके बाद न्यूजीलैंड ये वाली, और यहाँ पर आप ऊपर जाएंगे थोड़ा सा, जापान, साउथ कोरिया और चाइना। ये जो कंट्री है साउथ ईस्ट एशिया की, जिसको आसियान भी बोलते हैं, ये आएगी इसके अंदर, और प्लस फाइव कंट्री टोटल हो जाएंगी पंद्रह कंट्री। अब न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि भारत ने इससे विड्रॉ कर लिया, भारत ने अपने आप को इससे एग्जिट कर लिया। तो जी ट्वेंटी का पार्ट नहीं है कि ये आसियान का पार्ट है, एस सी ओ का भी पार्ट नहीं है, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का, जिसके अंदर टोटल एट कंट्रीज है। हमने सवाल पूछा था इसके बारे में भी, फिर से मैं आपको मेंबर रिकॉल करवा रहा हूँ। टोटल एट कंट्रीज होंगी शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में। इसमें तुर्कमेनिस्तान को कट कर दें, उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, कजाकिस्तान और एक कंट्री और होगी, एक सेकेंड, तुर्कमेनिस्तान को हटा दें, उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, किर्गिस्तान और कजाकिस्तान चार मेजर, भारत और पाकिस्तान छः और रशिया और चाइना, ये टोटल इसमें एट कंट्रीज हैं। ये ध्यान रखना आप क्वेश्चन में। सार्क का मेंबर नहीं है क्योंकि सार्क तो अभी भी स्ट्रगल ही कर रहा है, पहले तो उसकी समिट प्रॉपरली नहीं होती और समिट होती भी है तो उसमें डिस्प्यूट रहता है। भारत और पाकिस्तान के रिलेशन अच्छे नहीं है तो उसका इम्पैक्ट सार्क पर भी पड़ता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 78 है, थोड़ा ये डिफिकल्ट क्वेश्चन था, कह सकते हैं डेप्थ में पूछा गया। On which of the following can you find the bureau of energy efficiency star level, यानी एनर्जी एफिशिएंसी स्टार लेवल के बारे में सवाल पूछा गया है कि किन किन पर आपको ये मिलता है। ऊर्जा दक्षता ब्यूरो का स्टार लेवल आप कहां पर देखते हैं, तो इसी को लेकर दिया गया है। सीलिंग फैन यानी जो छत पे पंखे होते हैं, electrical geyser, tubular fluorescent lamps, इनमें से कौन सा सही है। तो मैंने अभी इसका जो सर्च किया था ये ओरिजिनल इसकी लिस्ट है और ये ministry of power government of India के अंडर काम करता है। तो इसमें बताया गया जो हमारे लिए पूछा गया था, जो हमारे ऑप्शन से मैच करेंगे वो है ट्यूबलर फ्लोरेसेंट लैम्प। इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे सीलिंग फैन और जो थर्ड था इलेक्ट्रिकल गीजर, यानी तीनों उसमें सही आंसर होंगे। तो इसके अलावा रेफ्रिजरेटर है, रूम एयर कंडीशनर है, डिस्ट्रीब्यूशन एंड ट्रांसफार्मर है, हो सकता है फिर से पूछे, आर ए सी है, cassette, floor standing tower, ceiling corner AC, direct cool refrigerator, electrical geyser, colour TV, variable electrical air conditioner और एलईडी लैंप्स। ये हो सकता है कि आने वाले टाइम में आपसे फिर से रिपीट करे और पॉसिबिलिटीज़ हो सकती है, तो इनको ध्यान रखना कि सवाल को हर हालत में सोल्व करके आना है और किसी भी हालत में क्वेश्चन हमारे छूटने नहीं चाहिए। तो मैक्सिमम हम क्वेश्चन को सोल्व करेंगे और वो कब करेंगे, जब हम प्रैक्टिस करेंगे। तो इसमें वन टू एंड थ्री तीनों इसमें हो जाएंगे सही, राइट। इसके बाद 79 number question, India is an important member of the international thermonuclear experimental reactor. Bharat एक इंपॉर्टेंट मेंबर है इस ग्रुप का। अगर ये एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल हो जाता है तो भारत को क्या एडवांटेज इसका मिलेगा। यहाँ पर आप हिंदी में अगर इसने मेंशन किया हो तो हिंदी में ज़रूर पढ़ना क्योंकि थोड़ा डिफिकल्ट है। अंतर्राष्ट्रीय ताप नाभिकीय प्रायोगिक रिएक्टर जो है एक का एक महत्वपूर्ण सदस्य, अगर यह प्रयोग सफल होता है तो भारत को इसका क्या बेनिफिट होगा। आप इसके ऑप्शंस को देखेंगे। It can use thorium in place of uranium for power generation. It can attain a global role in satellite navigation. It can drastically Improve the efficiency of its fusion reactor in power generation, it can build fusion reactor for power generation. चार स्टेटमेंट दी गई, टिपिकल क्वेश्चन कह सकते हैं, साइंस एंड टेक्नोलॉजी का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अगर आप देखेंगे यहाँ पर थर्मोन्यूक्लियर के बारे में बात की जा रही है, तो इसमें से पहली बात कि भारत थोरियम को यूज़ करेगा इन प्लेस ऑफ यूरेनियम। तो भारत जो है कई जगह पर ऑलरेडी थोरियम का यूज़ करता है न्यूक्लियर सप्लायर के रूप में या न्यूक्लियर को पूरे के पूरे न्यूक्लियर रिएक्टर्स में। तो ये स्टेटमेंट अपने आप में गलत स्टेटमेंट है। सेकंड, एक ग्लोबल रोल अटेन कर लेगा नेविगेशन के अंदर। तो थर्मोन्यूक्लियर जो है आप इस एक वर्ड से आप ब्रेक करेंगे तो ये न्यूक्लियर से रिलेटेड है या न्यूक्लियर एनर्जी या न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी से रिलेटेड है, तो ये भी कहीं ना कहीं सही नहीं है। और थर्ड ऑप्शन दिया गया है कि ड्रेस्टिकली इंप्रूव करेगा अपने फ्यूजन रिएक्टर्स को पावर जनरेशन के लिए। जो ये वर्ड यूज किया गया ड्रेस्टिकली, यानी तेज़ी से भारत अपनी चीज़ों को बदल के रख देगा, ऐसा पॉसिबल नहीं होता, एक प्रोसेस के तहत चीज़ें होती है। यानी यहाँ पर आप जो वर्ड यूज़ किया तेज़ी से सुधार करेगा फ्यूजन के अंदर, यानी विखंडन को लेकर। और लास्ट आता है ये विद्युत उत्पादन के लिए संलयन फ्यूजन रिएक्टर्स का निर्माण कर सकता है। ये जो दो वर्ड है ये ज़रूरी है, आपको पता होना चाहिए, विखंडन और संलयन। विखंडन का मतलब क्या होता है कि टुकड़ों में डिवाइड होता है, जैसे एक से दो, दो से चार ऐसे। और संलयन क्या क्या होता है कि जॉइंट हो जाते हैं सारे के सारे। तो इन टर्म्स के बारे में ज़रूर देखना आप। फिशन और फ्यूजन, इसको लेकर थोड़ा कन्फ्यूजन भी रहता है, ये दो इंपॉर्टेंट टर्म है। तो इसमें जो राइट आंसर होगा यह विद्युत उत्पादन के लिए संलयन रिएक्टरों का निर्माण कर सकता है, ये एक इंपॉर्टेंट इसमें था। लास्ट क्वेश्चन हम देखेंगे और वो क्वेश्चन भी थोड़ा डिफिकल्ट है क्योंकि ancient history sorry medieval Indian history से किससे रिलेटेड है। एरापति, तेन्योर और घाटिकाज ये दिया गया है, इनमें किनसे रिलेटेड है। Erapatti land revenue from which was set apart from the maintain maintenance of village tank. Tenure जो है विलेज डोनेटेड टू एक सिंगल ब्रह्म ब्राह्मण और एक ग्रुप ऑफ ब्राह्मण। और घाटिका जो है college generally attach to the temple. तो इसमें अगर आप देखेंगे तो दो चीज़ें मुझे कन्फर्मली पता था कि दो चीज़ें, पहली बात तो तेन्योर जो है ये नहीं होते, विलेज जो डोनेट किया जाता है उनमें ब्रह्मदेय है या दूसरे विलेज होते हैं, तो तेन्योर उनके लिए पर्टिकुलर टर्म यूज़ नहीं किया जाता, इसके बारे में मैं श्योर था। तो सेकंड जो है ऑप्शन जहाँ जाऊँगा ऑप्शन ए और ऑप्शन सी ये नहीं होंगे। अब बात करते हैं क्योंकि इसमें घाटिका जो है ये भी सही आंसर है, कॉलेज जनरली अटैच किए जाते हैं टेम्पल के साथ, उनको घाटिकाज बोलते हैं, ये सही है। लेकिन इसमें फर्स्ट में कन्फ्यूजन था कि इरापति है या नहीं है, तो यहाँ पर ये जो आंसर है इसका राइट आंसर होगा वन एंड थ्री, यानी इरापति भी सेलेक्ट करेगा। Land revenue from which was set apart for the main maintenance of village tank. ये टफ क्वेश्चन है और इतना आसान नहीं होने वाला इस तरह के क्वेश्चन को सोल्व करने के लिए, लेकिन प्रैक्टिस करेंगे और ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे, मे-, मेजर जो टर्म्स पे सवाल पूछ रहा है उनको प्रैक्टिस करेंगे और इनका सोल्यूशन ढूंढेंगे। हिंदी में आप पॉज करके यहाँ से देख लेना। थैंक यू ऑल, जय हिंद।